Ghar banane ke liye मार्केट में आपको दो प्रकार की सरिया मिल जाएगी। एक सरिया ऐसी होती है कि उस सरिये पर ये थोड़ा सा लोड पड़े तो कुछ इस तरीके से टूट जाए। आप देख सकते हैं कि जैसे इस पर हमने थोड़ा सा लोड दिया, ये टूट गया। तो मार्केट में एक सरिया ऐसी भी आती है कि उस पर थोड़ा सा लोड पड़ा, वो टूट गया। तो घर बनाने के लिए इस तरीके की जो सरिया होती है वो बिल्कुल भी सूटेबल नहीं होती है। तो घर बनाते समय इस तरीके की सरिये का उपयोग आप नहीं करेंगे। और इसके साथ साथ मार्केट में एक सरिया ऐसी भी आती है जिस पर आप चाहे जितना लोड दीजिए, उस पर चाहे जितना लोड हो जाए उसका शेप चेंज हो जाएगा, यानी कि वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी, बट वो टूटेगी नहीं इस रॉड की तरह। इसको आप चाहे जितना इधर उधर कीजिए इसका शेप चेंज हो जाएगा, लेकिन ये टूटेगा नहीं। तो घर बनाने के लिए हमें इसी प्रकार की steel का उपयोग करना चाहिए, यानी कि सरिये में फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा होनी चाहिए। तो चलिए हम आपको एक एक करके बताते हैं कि steel यानी कि सरिया खरीदते समय आपको कौन-कौन सी नौ बातों का ध्यान देना चाहिए। यदि steel खरीदते समय आप इन नौ बातों का ध्यान देंगे तो आपका घर भूकंप के समय भी सुरक्षित रहेगा और इसके साथ-साथ मजबूत से मजबूत बनेगा। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि ये नौ पॉइंट कौन-कौन से हैं। तो फर्स्ट पॉइंट की बात करें तो आपको घर बनाते समय TMT steel का उपयोग करना चाहिए। आप देख सकते हैं कि सरिये पर कुछ इस तरीके से TMT लिखा होता है। TMT का मतलब होता है थर्मोमैकेनिकली ट्रीटेड बार। और TMT steel की खास बात यह होती है कि इस steel पर चाहे जितना लोड पड़ जाए ये अपना शेप चेंज कर देती है, बट ये टूटती नहीं है। यानी कि TMT steel में steel की फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा होती है। तो इसीलिए घर बनाते समय आपको TMT steel का उपयोग करना चाहिए। आप देख सकते हैं कि आपको steel पर कुछ इस तरीके से, पूरी steel पर आप बहुत ही ध्यान से देख लेंगे तो आपको कहीं ना कहीं कुछ इस तरीके से TMT लिखा हुआ मिल जाएगा। तो घर बनाने के लिए यदि आप steel खरीदने जाइएगा तो यही बोलिएगा कि हमें TMT steel चाहिए, ठीक है। सेकंड पॉइंट की बात करें तो आप देख सकते हैं कि मार्केट में कुछ इस तरीके से प्लेन steel आती है और इसके साथ साथ कुछ इस तरीके से रिब यानी कि पट्टियों वाली steel आती है। तो घर बनाते समय आप इस प्लेन steel का उपयोग नहीं करेंगे, क्योंकि इस प्लेन steel की जो पकड़ होती है कंक्रीट के साथ वो बहुत ही कमज़ोर होती है। ऐसे में घर बनाते समय आपको कभी भी प्लेन steel का उपयोग नहीं करना चाहिए। और यदि आप एक से दो मंजिला बना रहे हैं तो कॉलम में आप रिंग बनाने के लिए प्लेन steel का उपयोग कर सकते हैं, बट रिंग के अलावा आप कहीं पर भी प्लेन steel का उपयोग घर बनाने में नहीं करेंगे। थर्ड पॉइंट की बात करें तो जब भी आप steel यानी कि सरिया खरीदने जाइएगा तो सबसे पहले जहां से आपको सरिया निकाल कर दिया जाएगा उस गोदाम में आप चले जाइएगा और वहां पर देखिएगा कि जो सरिया आपको दी जा रही है वो कहीं सीधे ज़मीन पर तो नहीं रखी है, क्योंकि सीधी ज़मीन पर जब आप steel यानी कि सरिया को रखते हैं तो steel कुछ इस तरीके से जंग खा जाती है और जंग लगने के बाद steel खराब हो जाती है, यानी कि उसकी जो स्ट्रेंथ होती है, जो मजबूती होती है, वो धीरे-धीरे कम हो जाती है। क्योंकि steel को रखने का जो सही तरीका है, आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से लकड़ी के गुटके को लगाकर उसके ऊपर steel को रखना चाहिए, जिससे steel यानी कि सरिया किसी भी तरह की नमी के संपर्क में ना आए और उसमें जंग ना लगे।
तो steel खरीदते समय आपको इन्हीं तीनों पॉइंटों का ध्यान देना चाहिए, बट इसके अलावा भी कुछ पॉइंट और हैं जिसको जान लेना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जैसे घर का कॉलम बनाते समय कॉलम में आपको 12 mm से कम steel नहीं लगानी है। फाइव नंबर पॉइंट की बात करें तो फुटिंग में आपको 10 mm की steel का उपयोग करना है, यानी कि घर का फाउंडेशन बनाते समय फाउंडेशन का कुछ इस तरीके से जो जाल बनाया जाता है इसको बनाते समय आपको 10 mm की steel का उपयोग करना है, ठीक है, ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर नॉर्मल घर बनाने के लिए। नेक्स्ट, घर की बीम बनाते समय आपको 12 mm यानी कि 12 mm की steel का उपयोग करना चाहिए। और इसके साथ साथ कॉलम और बीम में कुछ इस तरीके से जो रिंग लगती है, इस रिंग को बनाते समय आपको 8 mm की steel का उपयोग करना चाहिए। और steel में रिब यानी कि पट्टियां यदि बनी हो तो बहुत ही अच्छी बात है। एट नंबर पॉइंट की बात करें तो घर का स्लैब बनाते समय आपको स्लैब में 10 mm की steel का उपयोग करना है। तो ये तो हो गई steel की बात। और steel को लगाते समय यदि आप कुछ पॉइंट का ध्यान नहीं देंगे तो आप ये मान के चलिए कि आप कितनी भी मजबूत steel मार्केट से उठा लाइए वो किसी भी काम का नहीं रहेगा। जैसे आप देख सकते हैं कि स्लैब ढलाई होने के बाद कुछ इस तरीके से स्लैब का steel दिख रहा है। तो अब यहाँ पर चाहे जितनी मजबूत सरिया लगी हो, अब उसका कोई मतलब नहीं रह गया। तो यहाँ पर steel इसलिए दिख रही है कि स्लैब की ढलाई करने से पहले कुछ इस तरीके से steel के नीचे कवर ब्लॉक लगाया जाता है। तो यहाँ पर सही से कवर ब्लॉक नहीं लगाया गया, जिसका दुष्परिणाम ये हुआ कि स्लैब ढलाई होने के बाद स्लैब का steel नीचे से दिख रहा है। तो स्लैब की ढलाई कराते समय आपको कवर ब्लॉक लगवा देना है, नहीं तो आपकी steel किसी भी काम की नहीं रहेगी। तो इस वीडियो में steel से रिलेटेड हमने आपको नाइन पॉइंट बताए जो कि घर बनाने से पहले सभी को पता होने चाहिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।